जीवन की समस्या का हल आपकी जन्म कुंडली में छिपा है। जन्म कुंडली कायाकल्प को दिखाएँ, समस्याओं का उचित उपाय पाएँ। धन्यवाद।
दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल में। मैं हूं आचार्य के तिवारी। आज हम बात करने वाले हैं, अगर आपका जन्म जून के महीने में हुआ है तो आप किस प्रकार के व्यक्ति हैं, आपकी खासियत क्या है, आपकी पसंद नापसंद क्या है और आप जीवन में कितना सफल होते हैं। तो बने रहे हमारे साथ और देखते रहें। दोस्तों, आपका जन्म किसी भी साल के जून महीने में हुआ है तो एस्ट्रोलॉजी कहती है कि आप एक नंबर के जिद्दी और जुनूनी व्यक्ति होंगे, अपनी बात पर अड़े रहने वाले और सच के लिए मर मिटने वाले होंगे। जून में जन्मे जातक कई बार जिद और रूखे स्वभाव के कारण अपना ही नुकसान कर बैठते हैं, बाद में पछताते हैं पर जताते नहीं हैं। इनमें शासन करने की प्रवृत्ति इतनी प्रबल होती है कि हर किसी को अपना गुलाम समझने की भूल कर बैठते हैं। ये किसी के अधीन तो रह ही नहीं सकते, जब भी कोई नौकरी करेंगे तो अधिकारी बनकर ही रह पाएंगे। अगर किसी के अधीन इन्हें काम करना भी पड़े तो अपने बात से ये तब तक ही इनकी बनेगी जब तक कि वह इनका कहना माने, वरना अनबन होते ही देर नहीं लगेगी। लड़ाई झगड़े से ये लोग पीछे नहीं हटते, यहाँ तक कि गुस्से में इनका खुद पर कंट्रोल नहीं रहता और बिना यह सोचे कि उनके सामने कौन खड़ा है अनाप शनाप भी बोल जाते हैं। इनके जैसा डिप्लोमेटिक इंसान दूसरा नहीं है। इनका मतलब हो तो इनके मीठे स्वभाव का कहना ही क्या, जहाँ काम निकला तो उपकार को भूलने में देर नहीं करते। दिमाग के इतने शार्प और शातिर होते हैं कि जो काम इन्हें नहीं पसंद होता दूसरों से बड़ी खूबी से निकलवा लेते हैं। इनके भीतर कई तरह के आर्ट छुपे होते हैं। व्यंजन बनाने का और सबको खाना खिलाने का इन्हें विशेष शौक होता है। मन से ये बड़े विचित्र होते हैं। मूड में हो तो दुनिया लुटा दें और अगर वसूलने पर आ जाएं तो सामने वाले के खून का अंतिम कतरा भी निकाल सकते हैं। रोमांस इनके लिए चोरी छुपे की चीज़ है। सार्वजनिक रूप से इन्हें रोमांस का विरोधी भी पाया जा सकता है, मगर ऐसा नहीं है। मौका मिले तो चौका मारने में उस्ताद हैं। अपने पार्टनर के लिए दुनिया जहां से भिड़ सकते हैं, वैसे पार्टनर के लिए भी ये उलझन ही होते हैं। इस माह में जन्मे युवा कुशल अधिकारी, पेंटर, काउंसलर, मैनेजर, टीचर या डॉक्टर होते हैं। राजनीति के लिए अगर इनके भाग्य थोड़े भी सहयोग करें तो सब पर छा जाने की ताकत रखते हैं। इन्हें अपनी लाइफ में नेम, फेम, मनी सब कुछ भरपूर मात्रा में चाहिए और मिलता भी है। इन्हें सेल्फ मेड पर्सन कहा कहना गलत नहीं होगा। इनके भीतर अपने संघर्षों को लेकर इतना गुस्सा रहता है कि जिन्हें ये दोषी मानते हैं उन्हें कभी माफ़ नहीं करते। दोस्तों, अगर आपका जन्म जून के महीने में हुआ है तो उनका करिश्मा यह है कि ये अपनी कमियों का यह दूसरों को एहसास तक नहीं होने देते। खूबियों को इस स्टाइल से रखते हैं कि सामने वाला इनका कायल हो जाता है। इनकी सबसे बड़ी कमी यही है कि दूसरों के लिए जो वर्जित मानते हैं खुद के लिए वह स्वीकार कर लेते हैं। यानी जब कोई बात खुद पर आ जाए तो नियम में आवश्यकता के अनुसार फेरबदल भी कर लेते हैं। जून में जन्मे युवाओं को दिखावे और नकलीपन से दूर रहना चाहिए। वैसे तो जून में जन्मे लोग दयालु होते हैं, लेकिन इन्हें लगता है कि जैसा ये सोचते हैं वो ही सही है। इस वजह से ये बहस करने में बिल्कुल नहीं हिचकिचाते। ये लोग लंबे समय तक बहस कर सकते हैं, चाहे इन्हें बात ठीक से पता हो या ना हो। ये लोग अगर चाहें तो वकील या पत्रकार भी बन सकते हैं, क्योंकि निर्भीकता और और इनके अंदर जो डर की भावना नहीं होती, इनके स्वभाव की मुख्य पहचान होती है। ये लोग कला प्रेमी होते हैं। इन्हें गाना, नृत्य, स्केचिंग, पेंटिंग आदि अन्य कलाओं में काफ़ी दिलचस्पी होती है। ये लोग बातचीत करने में काफ़ी स्मार्ट होते हैं और अपनी बातों से जल्दी ही लोगों को आकर्षित कर लेते हैं। इनके अंदर ये खासियत होती है कि ये किसी भी बात को बहुत लंबे समय तक दिल में नहीं रखते। किसी के साथ अगर दुश्मनी भी हो जाए तो भी एक समय के बाद ये उसे माफ़ कर देते हैं। इनकी कोशिश यही रहती है कि ये दूसरों को भी संतुष्ट रख पाएँ। दोस्तों, जून में जन्मी महिलाएँ दिल की भोली भाली दिखती हैं पर वास्तव में होती नहीं। यह अपनी पूरी लाइफ दिमाग से जीती हैं, दिल से नहीं। कई मामलों में यह लग सकता है कि इनमें दिल है भी या नहीं। किसी को सजा देना हो, इनसे बढ़कर कोई भी क्रूर और तानाशाह कोई नहीं है। अक्सर पूर्वाग्रहों से ग्रस्त रहती हैं। इन्हें लगता है कि हर कोई इन्हें देख रहा है या तो इनके ऊपर नज़र लगाए बैठा हुआ है और हर कोई इन्हीं से जलता है। बस यही कारण है कि बिना सोचे समझे किसी के भी विषय में राय कायम कर लेती हैं और वैसे ही उनके साथ पेश भी आती हैं। इन्हें मूर्ख बनाना बड़ा आसान है, बावजूद इसके कि ये दिमाग से जीवन जीती हैं। अपोजिट सेक्स को पहचानने में गलती कर बैठती हैं और धोखा खाने पर पछताती भी हैं, जताती फिर भी नहीं हैं। इन्हें सुझाव है कि थोड़ी सी सरल, थोड़ी सी नरम हो जाएं, लाइफ के प्रति अपना एटीट्यूड बदलें, निगेटिव थिंकिंग से बचें, कुढ़ना चिड़चिड़ाना थोड़ा कम करें, सोच समझ कर बोलना चाहिए। इनमें सबसे प्यारी बात यह होती है कि बचत का महत्व जानती हैं। सामने वाला इन्हें कंजूस समझे तो समझता रहे, ये उसकी ज़्यादा परवाह नहीं करते हैं। अब आइए दोस्तों जानते हैं आपके लिए लकी नंबर क्या होगा। तो आपके लिए लकी नंबर रहेगा चार, छः और नौ। लकी कलर आपके लिए रहेगा ऑरेंज, मेंजेटा और येलो। लकी डे आपके रहेगा ट्यूसडे, सैटरडे और फ्राइडे। लकी स्टोन आपके लिए रहेगा, इन्हें कुंडली दिखाकर ही रत्न पहनना चाहिए। वैसे माह के अनुसार इन्हें रूबी धारण कर सकते हैं, लेकिन जब भी कोई रत्न धारण करें तो आप अपनी जन्म कुंडली जरूर दिखाएं, उसके बाद ही किसी प्रकार का रत्न धारण करें। तो दोस्तों ये जानकारी थी, अगर आपका जन्म मई के महीने में, जून के महीने में हुआ है तो आप किस प्रकार के व्यक्ति हैं।